गर्मियों का मौसम था और गाउं में सब किसान खेतों में व्यस थे जगन भी अपनी पत्नी सुशीला के साथ खेतों में काम करता था एक दिन हमेशा की तरह दोनों ही खेतों में लगे हुए थे कि सुशीला एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गई अरे बहुत जादा थकावट महसूस हो रही है इतनी गर्मी भी हो रही है सुचा थोड़ी देर पेड़ के नीचे बैठ जाओ देखो तुमको अगर ठीक नहीं लग रहा हो तो तुम घर जाकर आराम कर लो नहीं नहीं आराम क्या करना मैं ठीक हूँ सुचीला थोड़ी देर बाद आकर वापस काम में लग जाती है जगन का ध्यान इसी में लगा रहता है कि सुचीला की तब्या ठीक नहीं है शाम होने पर दोनों घर जाते हैं और सुचीला एकदम बिस्तर पर पढ़ जाती है मुझे तो दिन से ही लग रहा था तुमारी तब्या ठीक नहीं है तुम भी ना सुनती नहीं हो ये नहीं कि घर जाकर अराम करती अरे ऐसे अराम करने से काम नहीं चलेगा घर चलाना है राजू को पढ़ाना है पता है न घर का खर्च कितने मुश्किल से चल पा रहा है कोई नहीं जी करना तो पड़ेगा ही ना काम नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या जगन उस दिन सुशीला को लेकर बड़ा परिशान हो जाता है वो बिलकुल नहीं चाता कि उसकी पतनी खेतों में जाकर इतनी सड़ी गर्मियों में काम करें पर उसके पास दूसरा और कोई काम भी तो नहीं होता जो सुशीला कर सके बस ऐसे ही सब चल रहा होता है सुशीला की तब्याद दिन पर दिन धीली होती जा रहे थी और घर में बहुत ही तंगी थी फिर एक रात जब सब सो रहे होते हैं तो उस गाउं में एक चुड़ैल आ जाती है जिसके पास एक भैस होती है वो अपनी भैस को लेकर पूरे गाउं में घूम रही होती है अहा मैं तो इतनी थक गई हूँ आज एक काम करती हूँ इसे यहीं बांद देती हूँ और थोड़ी देर बाद आकर इसे ले जाओंगी यही सोचकर चुड़ैल उस भैस को सुशीला और जगन के घर के बाहर बांद कर चली जाती है अब थोड़ी देर बाद राजू को बड़ी तीस प्यास लगती है वो अपनी मा को उठाने लगता है बेटा मैं बहुत थकी हूई हो तू जाकर ले ले राजू खुदी पानी लेने चला जाता है कि फिर तभी उसकी नजर उस भैस पर पड़ती है जो उसके घर के बाहर एक खूंटे से बंधी होती है अब raju उस भैंस के पास जाता है भैंस राजु को बड़े ध्यान से देखती है और अपना सर उसके पास लाकर उसे प्यार करने लगती है राजु बड़ा खुश हो जाता है राजु जल्दी से अंदर जाकर अपनी मा को उठाता है पर वो नहीं उठती इसके बाद वो अपने बाबा को उठाता है जगन जाकर देखता है तो सच में वहां उस चुडैल की भैंस खड़ी होती है जगन इधर उदर देखता है कि शायद जिसकी वो भैंस है वो वहीं कहीं हो पर उसे आसपास क्या दूर दूर तक कोई नहीं देखता जगन भैंस के पास जाता है तो भैंस सर हिला कर उसे प्यार करने लगती है अरे ये भैंस तो बड़ी समझदार है जगन उस भैस के सिर पर हाथ फेरी रहा होता है कि तभी उसकी नजर भैस के पैर पर पढ़ती है जिसमें की चोट लगी होती है और खून बैरा होता है अरे इस भैस को तो चोट लगी हुई है अब मैं क्या करूँ आप इसे अंदर ले चलो न यहाँ तो इसके पैर पर मक्ही लग रही है आहाँ एक काम करता हूँ इसे घर के पीछे वाले आंगन में बांद देता हूँ जगन उस भैस को खोल कर घर के पीछे वाले आंगन में ले जाता है इतने में सुबा की थोड़ी रोशनी होने लगती है और सुशिला भ्योट कर आ जाती है अरे आप लोग यहाँ क्या कर रहे हो और यह भैस कहां से ले आए लेकर नहीं आए कोई हमारे आंगन में बांद गया है और देखो इसके पैर में कितनी चोट लग रही है अरे हाँ आप हटो इसे मैं साफ करके इस पर हल्दी लगा देती हूँ इससे ये जल्दी ठीक हो जाएगी सुशिला पानी से भैस के पैर को अच्छे से धोती है और फिर उस पर हल्दी लगा देती है उसके बाद वो रसोई से उसके लिए रोटी लेकर आती है भैस रोटी खाकर आराम से सो जाती है आज अब खेतों में अकेले चले जाओ मैं राजु को स्कूल भेज कर यहीं रहूंगी और इसका ध्यान रखूंगी इसे ऐसे इस हालत में नहीं छोड़ सकते सुशीला पूरा दिन उस भैस का ध्यान रखती है फिर थोड़ी देर के लिए सुशीला कुछ काम करने अंदर जाती है जब सुशीला बाहर आती है तो देखती है कि भैस के थन से दूद टंकी की तरह बह रहा है सुशीला ये देख कर एकदम चौंक जाती है हे भगवान इतना सारा दूद सुशीला जल्दी से एक बरतन लेकर आती है और उसे लगा देती है पर वो बरतन कुछ ही सेकेंड में भर जाता है उसके बाद सुशीला दूसरा बरतन लाती है पर वो भी भर जाता है धीरे धीरे रसोई के सारे बरतन भर जाते हैं पर दूद आना बन नहीं होता आखिर में सुशीला एक बड़ी सी बाल्टी लेकर आती है और वो भी भर जाती है तब जाकर भैस दूद देना बन करती है सुशिला अपने चारों और दूद के बरतन और बाल्टी देखकर हैरान भी होती है और खुश भी मुझे तो समझी नहीं आ रहा कि एक भैस इतना सारा दूद कैसे दे सकती है और मैं इतने दूद का करूंगी क्या सुशिला वहां से चली जाती है और बार बार दर्वाजे पर जाकर जगन का इंतसार करने लगती है सुशिला दर्वाजे पर खड़ी ही होती है कि तभी उसके सामने से एक आदमी दूद के धेर सारे डोल लेकर जा रहा होता है और अचानक वो एक खंबे से टकरा कर गिर जाता है सारा दूद वहीं फैल जाता है और वो सर पकड़ कर रोने लगता है अरे भाई साब आपका तो बड़ा नुकसान हो गया नुकसान की बात नहीं है बड़ी मुश्किल से भैस का दूद लेकर आया था मेरे घर में शादी है और मिठाई बननी है अब मैं कहा से दूद लेकर आऊ सुशीला सोच में पढ़ जाती है और अरे ऐसी बात है तो आप दूद यहां से ले जाओ अब दूद बेचते हो जी हां हमारे पास एक भैस है और आपको जितना दूद चाहिए आप ले जा सकते हो सुशीला फटा-फट सारे डोल दूद से भर कर उस आदमी को दे देती है जिसके बदले वो आदमी उसे धेर सारे पैसे देता है सुशीला तो इतने पैसे देखकर एकदम खुश हो जाती है और अंदर कमरे में आकर सारे पैसे एक डब्बे में छुपा देती है जब शाम को जगन आता है तो वो सारी बात जगन को बताती है ये तो कमाल ही हो गया एक भैस ने इतना सारा दूद दिया खेर जो भी है इस भैस की वज़ा से हमें बड़ा फायदा हुआ इसका तुम अच्छे से ध्यान रखना और मैं तो सोच रहा हूँ कि अब तुमको खेतों में जाकर काम करने की भी क्या जरूरत है तुम यही रहा करो और इस भैस का दूद बेचो हाँ हाँ बिल्कुल यह अच्छा सुझाव है पर अगर कोई इस भैस को लेने आ गया तो सब लोग सो जाते है और फिर चुडैल वापस आती है वो इधर उधर अपनी भैस को ढूड़ने लगती है चुडैल पूरे गाउं में उस भैस को ढूड़ने लगती है पर उसे कहीं भी वो भैस नहीं मिलती फिर काफी देर बाद उसे कुछ भैस एक आंगन में बंधी दिखती है चुडैल बड़ी खुश हो जाती है कि उसकी भैस भी उसी में होकी चुडैल बड़ी खुशी-खुशी भैंसों के पास जाती है पर तभी सारी भैंसे उस चुडैल को देखकर चिलाने लगती है क्या पागल हो गई है ये सब जो ऐसे आवाज निकाल रही है सारी भैंसे चुडैल को धक्का मारने लगती है और फिर सींग मार कर उसे भगाने लगती है चुडैल को बड़ा गुस्सा आ रहा होता है ये सब की सब भैस बेकार है इसमें मेरी भैस है ही नहीं अब मैं उसे कहा जाकर ढूण लो आखर उस जगह से वो गई तो गई कहा मेरे तो उसे बांदा था तो उसे खोल कर कौन ले गया चुडैल उस भैस के ना मिलने पर पागलसी हो जाती है अगर वो भैस नहीं मिली तो मैं जिंदा कैसे रहूगी उस भैस का दूद पीकरी तो मुझे ताकत मिलती है मेरी भी क्या मती मारी गई थी जो मैं उसे ऐसे चोड़ कर चली गई चुडैल फिर से अपनी भैस की तलाश में निकल पड़ती है पर उसकी भैस आराम से जगन के पीछे वाले आंगन में सो रही होती है चुडैल पूरी रात अपनी भैस को ढून-ढून कर ठक जाती है और जैसी वो देखती है कि सवेरा होने वाला है वो जल्दी से वहां से चली जाती है कुछ दिन ऐसे ही बीच जाते है जगन और सुशीला उस भैस के दूद से खूब पैसे कमा रहे होते हैं और दूसरी तरफ चुडैल बिना दूद के भूखी तड़प रही होती है एक दिन जगन देखता है कि भैस के आसपास काफी गंदकी हो गई है जगन उस भैस को पीछे आंगन से आगे आंगन में लाने लगता है पर भैस जम कर खड़ी हो जाती है और खिसकने का नाम ही ने लेती अरे इसे क्या हुआ ये आगे आंगन में आई नीरी अब मैं सफाई कैसे करू जगन बार-बार भैस को बाहर लाता है पर वो आती ही नहीं उसे समझ ही नहीं आ रहा होता कि आखिर बात क्या है वो जैसे तैसे करके उस भैस को आगे आंगर में बान देता है और एक शादी के लिए निकल जाता है अब उस राद भी चुडएल अपनी भैस को ढूंड रही होती है बिना दूद के चुडएल काफी कमजोर हो चुकी होती है पूरा गाउं सो चुका होता है और बस चुडएल अपनी भैस को आवा वो वहाँ से कहीं जा नहीं पा रही होती। भैस बहुत कोशिश करती है कि कैसे भी खूंटे से आजाद हो जाए पर वो नामुम्किन होता है। कुछ ही देर में चुडैल वहाँ आ जाती है। भैस को देखकर चुडैल की खुशी का ठिकाना ही नहीं होता। हाए तु यहाँ है। मैं तुझे कितने दिनों से ढूंड रही थी। पर एक उमीद से पीछे मुड़ती है। भैस की आखों में आसू होते हैं पर वो बड़ी मजबूर होती है। वो समझ जाती है कि अब वो कभी वापस जगन और सुशीला के पास नहीं चापाईगी और हमेशा उसे उस चुडैल की कैद में ही पड़ेगा। उसे वक्त जगन शादी से वापस लोट रहा होता है। अपनी भैस को चुडैल के साथ देखकर वो एकदम डर जाता है और पेड के पीछे छुप जाता है। पेड के पीछे चुपकर वो चुडैल की सारी बात सुन लेता है जो वो भैस से बोल रही होती है। पर अब बात भैस को उस चुडैल के चंगुल से बचानी की होती है। जगन चुडेल का पीछा करता है। चुडेल अंदर जंगल में दूर भैंस को एक खंड़र के पीछे बांदेती है और खंड़र के अंदर चली जाती है। चुडेल के अंदर जाते ही जगन चुपके से वहां आता है। जगन को देखकर भैंस खुशी से उचलने लगती है। वो से फिर से ढूंडती है पर इस बार वो से कहीं नहीं मिलती और चुडैल बिना दूद के एक दिन भूखी ही मर जाती है